पील्सी इंपूट आउट्पूट एड्रेसिंग कैसे करते हैं यह हम लोग इस यूडियो पर देखेंगे एको स्ट्रक्शर माशीन एक्सपर्ट बेसिक सॉट्फेर है इस सॉट्फेर से शनाइडर की पील्सी प्रोग्राम कर सकते हैं एंट्टू हंडेड एंट्टू अप्रेड़ेड और एंटू तुवन सीरीज पटिंग को यह सॉट्फेर ओपन होने के बाद इनक्टिव लोग प्रोटेक्शन इनक्टिव कर लेते हैं और कॉन्टेड़ेशन में एक पील्सी इसे रिट करते हैं M200 series का PLC लेते हैं यह PLC हम लोग ने लिया है जिसका कि model नमबर यहां लिखा हुआ है TM200C2040 और इसका description यहां पर है 14 input हैं और 10 outputs हैं digital output तो इसका addressing देखने के लिए इसमें बहुत ही easily provide किया हुआ है उसके लिए हम लोगों को यहां क्लिक करना होगा digital inputs में और digital inputs क्लिक करते ही आप देख रहे हैं यहां पर addressing software आटोमेटिकली दिखाता है percentage i0.0 यह पहला input है और i0.1 दूसरा है accordingly last आप scroll कीजेगा तो i0.13 यह 0 से 13 तक के inputs हैं यानि total 14 input हुए इसरी पकार से यह outputs के लिए digital outputs में आप क्लिक करेंगे तो यहां पर इसके addressing आजाएगा percentage q0.0 q0.1 0.2 accordingly 0.9 तक percentage q output के लिए denote होता है और 0.1 करके 0.9 यानि यह 10 पूरे outputs है digital outputs अब suppose कीजे इसमें हम लोग एक input output module add करते हैं तो digital output module यह tm3 digital iu modules हम लोग add करेंगे यहां पर इसको हम लोग suppose कीजें हम पर add करते हैं extension हो जागा इसका PLC का और नीचे आते हैं तो यह देखे initial output modules है 32 point के तो यह 16 point के do module है इसको हम लोग यहां पर add करते हैं और एक analog module भी add करते हैं analog modules यह है आपके इसको हम लोग add करते हैं आपर इस PLC में total four numbers of add हो सकते हैं extension modules तो अभी यह है अभी इनका addresses देखना है इस module का तो इसके लिए हम लोगों को आप देखेगा जैसे आप इसको click करेंगे module को तो यहां पर module left में show कर रहा है module 1 TM3 32 DI 32 यह digital input module 32 points का है और इसको digital input में click करते ही इसके addresses दिखा रहे हैं आपर यह addresses है percentage I1.0 यह I1.0 से लेकर आप नीचे scroll करेंगे तो I1.31 total 32 inputs यह हैं आपके similarly digital output module को click करते ही इसका digital output module की यहां पर क्लिक करेंगे आपके इसका output addresses आ गया है Q2.0 Q percentage Q2.1 percentage Q2.2 ऐसे करके पूरा Q.15 तक percentage Q2.15 similarly analog वाला कभी आप क्लिक करेंगे और उसके addresses भी दिखने के लिए आपको यह से click करना होगा तो उसके वई addresses ऐसे आ गए है percentage IW3.0 से percentage IW3.7 तो यह आपके physical input output addresses होगे PLC के अब बात करते हैं हम लोग further memory addresses के तो उसके लिए हम लोग programming में आना होगा programming में आप यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर आपको show कर रखा है program रहने के लिए और अगर आप tools में आएंगे यहाँ पर तो tools में आपको memory objects memory objects में आप expansion लेंगे तो memory bits और percentage M0, percentage M1, percentage M2 इस परकार से percentage memory bits आपके यहाँ पर show हो रहे हैं और total यह आपके percentage memory bits आप last अगर देखेंगे इसको scroll करके तो यह 511 है यहाँ पर लिखा भी यह number of objects 512 है तो percentage M511 यहां तक हम लोग memory bits यूज़ कर सकते हैं इसे परकार से memory words की बात करें तो percentage MW0, percentage MW1 इस परकार से इसको लिखना होगा और यह हमारे total है available है 8000 तक और double word memory double word को है तो वह percentage MD करके होगा यहां पर और floating point value है तो percentage MF करके लिखना होगा floating point means की decimal value अगर हमको लिखनी है यह store करनी है तो हमें percentage MF0, percentage MF1 इस परकार से variables यह यूज़ करने होगे constant words, constant word में percentage kw0 यह constant word है kw1 kw2 इन में इसकी values लोग change नहीं कर सकते हैं थूज़ू software यह constant रहती है और fix रहती है यह programming से चीज़ नहीं होती है तो यह इसको हम लोग use करते हैं for example memory word memory bit यूज़ करना है तो इससे click किया और address में हम लोग percentage M और आप देख रहे हैं यहां पर software size memory word शो कर रहा है तो percentage M for example हम लोग 500 ले ले लेते हैं this is memory bit और इस परकार से हम लोग memory word यूज़ कर सकते हैं memory word यूज़ करने के लिए for example हमने operational instruction लिया हुआ है और यहां पर लिखते हैं for example percentage MW 10 यह memory word 10 है और इसमें इसकी compare करते हैं तो एक certain bit माल यह bit है और यह output ले लेते हैं percentage Q0.1 यह output है जो की on हो जाएगा जब यह memory word की value 100 से ज्यादा होगी इस परकार से हम लोग logic में memory word यूज़ करते हैं दूसरा देखते हैं हम लोगे similarly percentage M5 यह memory word है और अगर इसका floating point जूस करना है तो तो परसंटेज एम एफ लिखना होगा अब परसंटेज एम एफ इस ग्रेटर देन 50.87 परसंटेज एम एफ वन ले लेते हैं इस ग्रेटर देन 54 यह है और इसको एक output लेते हैं percentage q0.0 लीजिए तो आप देख रहे हैं यहां पर जो memory word यूज़ किया है वो integer type है और यहां पर decimal type है decimal type के लिए percentage MF करके यूज़ करना होगा और normal अगर integer type है तो percentage MW करके word यूज़ करना होगा करता है यूज़ कर देन् लेते हैं पर यूज़ कर व्यूज़ कर दढos बटना है उंपिद्ट